उन्नीस सौ सतासी में जॉर्डन बेलफोर्ट ने मार्क हैना के अधीन कार्यरत एल एफ रोथ्सचाइल्ड के लिए वॉल स्ट्रीट स्टॉकब्रोकर के रूप में नौकरी की। वह जल्दी से सेक्स और ड्रग ईंधन वाले स्टॉकब्रोकर संस्कृति और हन्ना के विश्वास में फंस गया है कि एक दलाल का एकमात्र लक्ष्य अपने लिए पैसा कमाना है। ब्लैक मंडे के बाद जॉर्डन ने अपनी नौकरी खो दी, इतिहास में एक दिवसीय शेयर बाजार में सबसे बड़ी गिरावट, और लॉन्ग आइलैंड पर एक बॉयलर रूम ब्रोकरेज फर्म में नौकरी लेता है जो पेनी स्टॉक में माहिर है। अपनी आक्रामक पिचिंग शैली और उच्चायोगों के लिए धन्यवाद, जॉर्डन एक छोटा सा भाग्य बनाता है। जॉर्डन अपने पड़ोसी डोनी एजॉफ से दोस्ती करता है, और दोनों को अपनी कंपनी मिल गई। वे जॉर्डन के कई दोस्तों को भर्ती करते हैं, जिन्हें जॉर्डन हार्ड सेल की कला में प्रशिक्षित करता है। जॉर्डन की रणनीति और बिक्री कौशल उसकी पंप और डंप योजना की सफलता में काफी हद तक योगदान करते हैं, जिसमें एक कृत्रिम रूप से संवर्धित मूल्य पर इसे बेचने के लिए भ्रामक, सकारात्मक बयान जारी करके स्टॉक की कीमत को बढ़ाना शामिल है। जब योजना के अपराधी अपनी अधिक मूल्य वाली प्रतिभूतियों को बेचते हैं, तो कीमत बहुत कम हो जाती है और जिन लोगों को बढ़ी हुई कीमत पर खरीदने के लिए प्रेरित किया जाता है, उनके पास स्टॉक के साथ छोड़ दिया जाता है जो अचानक उनके द्वारा भुगतान किए गए मूल्य से बहुत कम हो जाता है। इसे छिपाने के लिए जॉर्डन ने उन्नीस सौ नवासी में फर्म को सम्मानजनक नाम स्ट्रैटन ओकमोंट दिया। फोर्ब्स में एक एक्सपोज के बाद सैकड़ों महत्वाकांक्षी युवा फाइनेंसर उनकी कंपनी में आते हैं। जॉर्डन बेहद सफल हो जाता है और वेश्याओं और ड्रग्स की एक पतनशील जीवन शैली में चला जाता है। उनका नाओमी लापाग्लिया नाम की महिला के साथ अफेयर है। जब उसकी पत्नी को पता चलता है, जॉर्डन ने उसे तलाक दे दिया और उन्नीस सौ इक्यानवे में नाओमी से शादी कर ली। इस बीच एसईसी और एफबीआई स्ट्रैटन ओकमोंट की जांच शुरू करते हैं। उन्नीस सौ तिरानवे में स्टीव मडेन के आईपीओ को हासिल करने के बाद जॉर्डन तीन घंटे में अवैध रूप से 22 मिलियन डॉलर कमाता है। यह उसे और उसकी फर्म को एफबीआई के ध्यान में लाता है। अपने पैसे को छिपाने के लिए जॉर्डन ने नाओमी की चाची एम्मा के नाम पर भ्रष्ट बैंकर जीन जैक सॉरेल के साथ एक स्विस बैंक खाता खोला, जो एक ब्रिटिश नागरिक है और इस तरह अमेरिकी अधिकारियों की पहुंच से बाहर है। वह अपने दोस्त ब्रैड बोडनिक की पत्नी और ससुराल वालों का उपयोग करता है, जिनके पास यूरोपीय पासपोर्ट हैं, ताकि वे स्विट्जरलैंड में नकदी की तस्करी कर सकें। डोनी और ब्रैड एक सार्वजनिक विवाद में पड़ जाते हैं। डोनी भाग जाता है, लेकिन ब्रैड को गिरफ्तार कर लिया जाता है। ब्रैड पुलिस से डोनी या जॉर्डन के बारे में एक शब्द भी नहीं कहता है। जॉर्डन को अपने निजी अन्वेषक से पता चलता है कि एफबीआई उसके फोन की वायरटैपिंग कर रही है। अपने बेटे के डर से जॉर्डन के पिता ने उसे स्ट्रैटन ओकमोंट छोड़ने और कम झूठ बोलने की सलाह दी, जबकि जॉर्डन के वकील ने उसे जेल से बाहर रखने के लिए एक सौदे पर बातचीत की। जॉर्डन, हालांकि, अपने विदाई भाषण के बीच में रहने के लिए खुद को छोड़ने और बात करने के लिए सहन नहीं कर सकता।
उन्नीस सौ छियानवे में, जॉर्डन, डोनी और उनकी पत्नियाँ इटली की नौक यात्रा पर हैं, जब उन्हें पता चलता है कि आंटी एम्मा की दिल का दौरा पड़ने से मृत्यु हो गई है। जॉर्डन बैंक खाते को निपटाने के लिए तुरंत स्विट्जरलैंड जाने का फैसला करता है। सीमा नियंत्रणों को बाईपास करने के लिए वह अपने नौक कप्तान को मोनाको जाने का आदेश देता है, लेकिन जहाज़ तूफ़ान में पलट जाता है। उनके बचाव के बाद, उन्हें जिनेवा ले जाने के लिए भेजा गया विमान तब नष्ट हो जाता है जब एक सीगल इंजन में उड़ जाता है। जॉर्डन इसे भगवान से एक संकेत के रूप में लेता है और शांत होने का फैसला करता है। दो साल बाद, एफबीआई ने जॉर्डन को गिरफ़्तार कर लिया क्योंकि फ्लोरिडा में असंबंधित आरोप में गिरफ़्तार सॉरेल ने जॉर्डन पर एफबीआई को सूचित किया है। चूँकि उसके खिलाफ सबूत भारी हैं, जॉर्डन उदारता के बदले अपने सहयोगियों पर सबूत इकट्ठा करने के लिए सहमत है। घर पर, नाओमी जॉर्डन से कहती है कि वह उसे तलाक दे रही है और अपनी बेटी और नवजात बेटे की पूरी कस्टडी चाहती है। एक आवेगी, कोकीन ईंधन वाले गुस्से में, जॉर्डन नाओमी पर हमला करता है और ड्राइववे में अपनी कार को दुर्घटनाग्रस्त करने से पहले अपनी बेटी के साथ भागने की कोशिश करता है। बाद में, जॉर्डन काम करने के लिए एक तार पहनता है लेकिन डॉनी को एक नोट देता है, उसे चेतावनी देता है। एफबीआई ने इसका पता लगाया, जॉर्डन को गिरफ़्तार किया और स्ट्रैटन ओकमोट को छापे और बंद कर दिया। अपने सौदे का उल्लंघन करने के बावजूद, जॉर्डन को उसकी गवाही के लिए न्यूनतम सुरक्षा जेल में 36 महीने की कम सजा मिलती है और 22 महीने की सेवा के बाद रिहा हो जाता है। अपनी रिहाई के बाद, जॉर्डन बिक्री तकनीक पर एक जीवित होस्टिंग सेमिनार बनाता है।